Hello everyone, welcome to Rachna paradise. कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और अभी मैं जा रही हूँ, मतलब मैं अभी हूँ अपने किचन में और मैं जा रही हूँ एक डिश बनाने, तो सोचा आप लोग के साथ शेयर कर दूँ। तो वो डिश है येलो मटर, जो होती है ना छोटी वाली येलो मटर, येलो वाइट येलो मटर, तो बस वही बना, उसकी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ बेसिकली मैं। उसकी चाट भी बनती है, वो किसी दिन और शेयर करूँगी। तो आज सब्ज़ी इसकी शेयर करती हूँ मैं, तो बस सोचा रिकॉर्ड कर लेती हूँ। तो बस देख लीजिए इसकी रेसिपी और फिर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कि मुझे कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और आप लोग किस तरह से बनाते हैं। तो ये वीडियो देखिए, फिर मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। वीडियो के बाद मैं ये वीडियो वहीं पर एंड कर दूंगी।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पीले वाइट मटर होते हैं, हल्के येलोइश कलर के, उनको मैंने रात भर भिगा के रखा है इस बॉक्स में। तो ये अच्छे से उन्होंने पानी सोख कर लिया है और अभी भी इनमें पानी है, आप देख सकते हैं। और <clears throat> तो फिर मैं इनका पानी जो है वो निकाल दूँगी। और इनको भी बनाने के दो, जो भी साबुत अनाज होते हैं, राजमा छोले ये सब चने वगैरह, इन सबको बनाने के दो तरीके होते हैं। तो चाहे तो आप पहले बॉयल कर लें फिर इसमें तड़का लगाएं, या फिर डायरेक्टली इसमें तड़का लगाएं। तो यहाँ मैं जैसे बनाती हूँ वैसे ही आपको दिखा रही हूँ। और ये मिक्सी में मैंने मसाला पीस लिया है। और नॉर्मली मैं प्याज, लहसुन और अदरक का पेस्ट अलग पीसती हूँ और टमाटर का अलग, बट आज मैंने सब कुछ एक साथ ही डाल दिया है। तो उसमें है प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, यस, <laughs> और शायद दालचीनी वगैरह भी थी, मुझे याद नहीं आ रहा है अभी। और ये रहा कुकर, तो बस अब कुकर में बनाएंगे क्योंकि विसल देना है हमें। तो अब मैं गैस का जो फ्लेम है उसको ऑन कर लूँगी और जो मेरा कुकर है उसको मैं गैस पर चढ़ा दूँगी। तो यहाँ पर मैं बनाने के लिए आज आजकल मैं मोस्टली मस्टर्ड ऑयल यूज़ करी जब से हम lucknow आए हैं ना। तो ये है ग्रोफर्स का, वही मैं आपको दिखा रही थी। ये ग्रोफर्स का मस्टर्ड ऑयल है, मदर्स चॉइस का, अच्छा है, बट पतंजलि का भी अच्छा है, ये भी अच्छा है, और कच्ची घानी जो होता है वो भी अच्छा है। आप कोई सा भी ले सकते हैं जो भी आप खाते हो। तो मैंने कुकर गैस पे चढ़ा दिया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा तेल डालूँगी, वही अंदाजे से अपने जितना आपका जो भी सब्ज़ी बना रहे हैं आप, वो जो वो है उसकी क्वांटिटी जितनी है उसके हिसाब से आप डाल देंगे। तो मैं भी यहाँ डाल रही हूँ जितने मेरे मटर हैं उसके हिसाब से। तो पहले मैं वेट कर रही थी कि जो उसमें थोड़ा सा पानी था ना कुकर में वो हट, मतलब जल, हट जाए, सूख जाए, क्योंकि अगर कुकर में थोड़ा सा भी पानी रहता है ना तो फिर वो छींटें आपके ऊपर आएंगी। तो इसलिए अगर थोड़ा सा भी पानी है तो उसको आप पहले पोंछ लें कपड़े से या सुखा लें। तो बस जब ये सूख जाएगा तब मैं इसमें ऑयल डालूँगी। तो आप देख सकते हैं मैं मस्टर्ड ऑयल इसमें डाल रही हूँ और जितना मुझे चाहिए उतना मैंने इसमें डाल लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें जब तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद इसमें मैं जो भी मुझे डालना है खड़े मसाले या जीरा, अजवाइन, you know मेथी, जो भी कुछ डालना है वो डालूँगी मैं। और ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आप क्या बना रहे हो उसके हिसाब से आपको डालना रहता है उसमें। तो जो मेरा ऑयल है वो देख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा ही गर्म हो गया है, मैं कुछ दूसरे काम में बिज़ी हो गई थी। तो बस मैंने इसमें जीरा डाल दिया है।
और थोड़े गरम मसाले भी आप देख सकते हैं, मैंने लौंग इलायची रखा है, काली मिर्च वो भी मैं डाल दे रही हूँ उसमें। और थोड़ा ज़्यादा तेल मेरा गर्म हो गया था तो थोड़ा सा केयरफुल रहिएगा। और अब मैं इसमें मसाला डाल रही हूँ, जब वो सब तड़कने लगा, अब मैं इसमें मसाले जो भी मेरे ड्राई हैं, ऑलमोस्ट सारा मसाला एक साथ ही पीसा है मैंने, तो वो मैं इसमें डाल दूँगी। और इस मसाले को मुझे अब अच्छे से भूनना है, अच्छे से फ्राई करना है। <coughs> सॉरी। और मिक्सी में जो साइड में मसाला बचा रहता है ना, उसको भी थोड़ा सा पानी डाल के हम निकाल लेंगे, क्योंकि वैसे भी पानी तो हमें ऐड करना ही है इसमें। तो देख सकते, क्योंकि थोड़ा भी मसाला क्यों वेस्ट जाए, इसके लिए अच्छे से उसको ये देख सकते हैं आप, मैंने इसको मिक्स कर लिया है पानी को मसाले के साथ, और जो भी है सब इसमें डाल दूँगी मैं। अब क्या करना है, मेन पॉइंट्स जो रहते हैं कि मसाले को अच्छे से भूनना है। और नॉर्मली तो क्या करते हैं कि पहले प्याज भून लेते हैं, फिर उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, टमाटर, बट इसमें मैंने सारा कुछ साथ में डाला है, तो थोड़ी सी मैं आँच को थोड़ा सा बढ़ाकर सारे मसालों को एक साथ ही अच्छे से पका लूँगी। और हमारे जब ये जो मसाला है, you know प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटो, जब ये थोड़ा पक जाएगा तब मैं इसमें ड्राई मसाले डालूँगी। आप देख सकते हैं राइट साइड पे मैंने मसालों के डब्बे रख दिए हैं ओपन करके, ताकि मुझे डालने में ईजी रहे। तो बस ये मसाला भुन चुका है, आप देख सकते हैं थिकनेस भी आ गई है इसमें और स्मेल भी आने लगती है, खुशबू तो आपको पता चल जाता है। और कलर भी देखिए थोड़ा चेंज हो गया है इसका पकने के बाद। मैं आपको ये पास से दिखा रही हूँ ताकि आपको सही से दिख जाए। तो अब मैं जो भी इसमें मसाले हैं वो डालूँगी। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ उसमें धनिया पाउडर, उसके बाद मैं डालूँगी हल्दी पाउडर, और क्वांटिटी आप देख सकते हैं मैं कितनी डाल रही हूँ। और उसके बाद मैं डालूँगी रेड चिली पाउडर, सॉरी। और अब उसके बाद हमें और भी मसाले डालने हैं। तो सबसे मेन चीज़ें होती है स्वाद जो लाता है खाने में नमक, इसके बिना तो कुछ भी नहीं चलता है। तो करीबन एक चम्मच नमक मैंने डाला है, आप देख सकते हैं। आजकल मैं रॉक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ तो वही डाला मैंने। और ये थोड़ा सा मैंने डाला है सब्ज़ी मसाला। और बस ये मैंने वो बिग बास्केट हॉल में दिखाया था, सीपी कंपनी का है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आजकल मैं ये मसाला ही यूज़ कर रही हूँ। और गरम मसाला कभी मैं डालती हूँ कभी नहीं डालती, डिपेंड करता है मूड के ऊपर। तो अभी इसमें तो मैंने डाला नहीं है, शायद मैं बाद में डालूँ। बस सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, और मसाला जो पहले की ग्रेवी हमारी है उसमें भुन जाए, मिल जाए अच्छे से, मतलब हमारी एक अच्छी सी थिक ग्रेवी रेडी हो जाए, तब तक हमें इसे भूनना है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। तो अब जो मटर है उसको मैंने उसका पानी निकाल दिया था और एक बार इसे और वॉश कर लिया था। अब मैं इसमें मटर डालूँगी, जितने भी मुझे, अगर मुझे सारे डालने हैं तो सारे, या जितने भी डालने हैं, जितने आपको पकाने हैं क्वांटिटी के हिसाब से आप उतना डाल लीजिएगा। तो पहले मैंने थोड़े डाले, फिर मुझे लगा नहीं कम हो रहे हैं तो मैंने थोड़े से और डाल दिए। और थोड़े मैंने बचा लिए थे, आई मीन बच ही गए थे, तो बाद में मैंने इसकी चाट बना ली थी, बट वो मैं शूट नहीं कर पाई। तो किसी और दिन जब मैं वो शूट करूँगी तो ज़रूर आप लोगों के संग शेयर करूँगी। काफ़ी अच्छी बनती है उसकी चाट, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल, बट बहुत अच्छी। तो अब यहाँ देख सकते हैं कि मटर डालने के बाद ही मैंने मसालों में अच्छे से उसको मिक्स किया, चलाया और थोड़ा सा पानी डाल दिया। और जितना हमें ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से इसमें पानी डाल देंगे। और एक बॉयल आने के बाद ही इसमें हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे और जो आँच है फ्लेम उसको हम कर देंगे फुल, फुल पे कर देंगे इसको बिल्कुल तेज़ मतलब। ये देखिए, तो अभी बॉयल नहीं आया है, मैं वेट कर रही थी कि ये बॉयल आ जाए। और ग्रेवी कितनी रखनी है ये तो आप किससे खाने वाले, अगर आप राइस से खाना चाहते हो तो थोड़ी ज़्यादा ग्रेवी होनी चाहिए, मतलब मेरे हिसाब से। और अगर पूड़ी पराठा या रोटी के संग है तो, या जो भी नान वगैरह है तो आप थोड़ा सा कम भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि उबाल आ गया था मेरी सब्ज़ी में एक, इसलिए मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है। और अब इसे इसमें विसल लगने का टाइम है, तो क्योंकि हमने पहले से ये बॉयल नहीं किए हैं मटर, तो हम इसमें कई सारे विसल लगाएंगे। मैं तो I think छः सात लगाती हूँ तो पक जाते हैं। और अगर आपने पहले से बॉयल किया तो फिर तो दो में भी काम हो जाता है। और लेफ़्ट साइड में चाय का बर्तन चढ़ा हुआ है, तो बस ऐसे ही चढ़ा, चाय भी पीने का मन कर रहा था। ओह, चाय चढ़ी हुई है, <laughs> वो चाय का बर्तन चढ़ा हुआ है, चाय चढ़ी हुई है। तो देख सकते हैं विसल पे विसल आ रही है। तो मैंने फिर जब जितनी विसल मुझे चाहिए, छः सात, छः या सात में हो जाता है आराम से। मैं गैस का ढक्कन, सॉरी गैस का फ्लेम बंद कर दूंगी और कुकर का ढक्कन भाप निकलने के बाद ओपन कर लूँगी। एंड you can see कितने लजीज दिख रहे हैं मेरे <laughs> वाइट मटर, मटर की सब्ज़ी, और बहुत ज़्यादा अच्छे बने थे ये। और अब इसमें आप अलग से कुछ अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और चना मसाला भी डाल सकते हैं, बट मैंने थोड़ा सिंपल ही रखा था और फिर भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी हो गया था। आप देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ और देख सकते हैं, और एकदम परफेक्टली पक गए थे, मतलब ऐसा नहीं था कि कोई ज़्यादा कुक था कोई अनकुक था, जैसा भी है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मेरे चैनल से जुड़े रहिए, subscribe to my channel and like share my video, stay connected. Thank you for watching.